નમસ્કાર, વિશેષ રજૂઆતમાં આપનું સ્વાગત છે. હું છું પંકજ. મિત્રો, વિદેશમાં અભ્યાસ કરવા કે વર્ક પરમિટ માટે ગુજરાતીઓમાં ખૂબ જ આકર્ષણ રહ્યું છે. ખાસ તો અમેરિકા, લંડન, કેનેડા અને ઓસ્ટ્રેલિયા જેવા દેશોમાં જનારા ગુજરાતીઓની સંખ્યા નોંધપાત્ર રહી છે. પણ વિદેશમાં જવા માટે પાસપોર્ટ એક અગત્યનું પગલું હોય છે. પાસપોર્ટની પ્રક્રિયા પહેલાના પ્રમાણમાં કેટલી અત્યારે સરળ બની છે, ડિજિટલ પાસપોર્ટ સિસ્ટમ કેવી રીતે કામ કરે છે, વિદેશ મોકલતા જે એજન્ટો છે એ પાસપોર્ટની પ્રક્રિયા હાથ ધરતા હોય ત્યારે આપણે શું ધ્યાન રાખવું જોઈએ, તમારી પાસે નકલી પાસપોર્ટ તો નથી, આવી તમામ બાબતોની આજે આપણે ચર્ચા કરીશું આજની આ ખાસ રજૂઆતમાં. તો આજે આપણે વાત કરીશું કે પાસપોર્ટની ડિજિટલ પ્રક્રિયા કેટલી સરળ છે, પાસપોર્ટ કઢાવતી વખતે કેવા ડોક્યુમેન્ટની જરૂર પડે છે અને નકલી પાસપોર્ટને બનતા અટકાવવા માટે પાસપોર્ટ વિભાગ અમદાવાદનું ક્ષેત્રીય કાર્યાલય છે એ પોલીસ સાથે રહીને કેવી રીતે કામ કરે છે. આપણી સાથે રિજનલ પાસપોર્ટ ઓફિસર અમદાવાદના રેન મિશ્રા આપણી સાથે જોડાયા છે. મિશ્રા સર, આપકા સ્વાગત है News18 Gujarati में। सबसे पहले तो सर ये आपसे पूछना चाहूंगा कि पासपोर्ट बनाने के लिए Gujarat में से कई लोग विदेश में जाते हैं तो पासपोर्ट की बहुत सारी अपॉइंटमेंट रोज रोजाना आती होंगी। तो पहला सवाल तो मेरा यही है कि पासपोर्ट के लिए अहमदाबाद क्षेत्रीय कार्यालय किस प्रकार से काम करता है?
जी देखिए, हमारा जो अहमदाबाद का क्षेत्रीय पासपोर्ट कार्यालय है, इसका जो जुरिस्डिक्शन है वो Gujarat के 27 ज़िले हमारे उसमें आते हैं क्षेत्राधिकार में, और यूटी दीव जो है वो भी हमारे क्षेत्राधिकार में है।
हम्म। हम्म।
तो हम चार हमारे पासपोर्ट सेवा केंद्र हैं, दो अहमदाबाद में है, एक वडोदरा में है, एक राजकोट में है, और साथ ही साथ 19 हमारे पोस्ट ऑफिस में पासपोर्ट सेवा केंद्र खोले गए हैं, जो अलग-अलग जिला के जो हेड पोस्ट ऑफिस हैं उनके अंदर हमने खोले हुए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इनके माध्यम से हम आवेदकों को सेवा देते हैं। और पर डे की बात करें तो अभी जो हमारा एवरेज एप्लीकेशंस का है वो तीन हज़ार के आसपास हमें अपने क्षेत्राधिकार में एप्लीकेशन प्राप्त होती हैं पर डे।
हम्म। ओके, फिलहाल तो विदेश मंत्रालय और उसके अंतर्गत आने वाले जो कार्यालय हैं वो आज़ादी का अमृत महोत्सव के सप्ताह की सेलिब्रेशन भी हो रहा है, तो इसमें कौन-कौन से कार्यक्रम होते हैं?
आज़ादी का अमृत महोत्सव वैसे तो पूरे साल मनाया जा रहा है। माननीय प्रधानमंत्री जी ने पिछले वर्ष 12 मार्च को इसका शुभारंभ किया था, क्योंकि ये हम आज़ादी का पचहत्तरवां वर्ष मना रहे हैं।
हम्म।
अपने जो हमारे स्वतंत्रता संग्राम आंदोलन था उसको हम याद कर रहे हैं, अपने संकल्पों को दृढ़ कर रहे हैं।
हाँ।
इसी क्रम में हमने पूरे वर्ष कुछ कुछ कार्यक्रम किए थे, जैसे स्वच्छता अभियान चलाया था, लोगों को जागरूक किया था। लेकिन ये हमारा जो ये सप्ताह है 21 से 27 फरवरी का, ये विशेष रूप से विदेश मंत्रालय और उसके सभी कार्यालय, उसके दूतावास मना रहे हैं।
हम्म।
इसमें हम कुछ गतिविधियां चला रहे हैं, जैसे कि हम लोगों को पासपोर्ट के बारे में जागरूकता अभियान चला रहे हैं। हम एक पदयात्रा निकाल रहे हैं। तेईस तारीख को हमारी पदयात्रा होगी जो Gujarat विद्यापीठ से साबरमती आश्रम तक होगी। हमारे जो ऐतिहासिक स्थल हैं उन पे जाने का हमारा प्लान है। इसके बाद हम लोग एक वृक्षारोपण का कार्यक्रम रख रहे हैं, निबंध प्रतियोगिता है और उसके बाद हमारी 27 तारीख को हम एक सांस्कृतिक संध्या का आयोजन कर रहे हैं जो कि भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद के सहयोग से हम आयोजित कर रहे हैं। वो भी विदेश मंत्रालय का ही एक अंग है। ये सब कार्यक्रम हम इस आज़ादी का अमृत महोत्सव सप्ताह में कर रहे हैं।
बिल्कुल सर, आपने ये भी बताया कि जागृति कार्यक्रम भी आप मना रहे हैं, तो मुझे सबसे पहले मेरा बहुत ही अहम सवाल यही है कि पासपोर्ट बनवाने के लिए पहले जो प्रक्रिया थी और अभी जो प्रक्रिया है उसमें आप क्या बदलाव देख रहे हैं? पहले क्या था और अभी क्या एकदम इजी हुआ है?
जी बिल्कुल, बदलाव बहुत बड़ा बदलाव है और इसको सबसे ज़्यादा जो अनुभव किया है वो सबसे तो ज़्यादा आवेदकों ने अनुभव किया है, आम जनता ने अनुभव किया है और उसके बाद हमने भी अनुभव किया है। पहले की प्रक्रिया पूरी तरीके से मैनुअल थी, एप्लीकेशन फॉर्म होते थे, बड़ी लंबी लाइनें होती थीं, अपॉइंटमेंट नहीं मिलता था, बहुत सारी समस्याएं थीं। उसके बाद सारा प्रोसेस कंप्यूटराइज कर दिया गया, डिजिटाइजेशन हो गया। आज कोई भी आपको पासपोर्ट कार्यालय में ना किसी आवेदक को अपना कोई मैनुअल एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, ना फॉर्म ले जाना है, ना हमारे यहाँ कोई उसकी फ़ाइल मैनुअल बनती है, तो कागजातों से मुक्ति मिल गई, सब कुछ डिजिटाइज हो गया है। और जो पासपोर्ट के आवेदन की प्रक्रिया है वो भी पूरी तरीके से ऑनलाइन हो गई है। हमारे जितने भी आवेदक हैं सब ऑनलाइन, हमारी वेबसाइट है उस पर जाके आवेदन कर सकते हैं। फ़ी पेमेंट का सिस्टम डेबिट कार्ड से है, क्रेडिट कार्ड से है, इंटरनेट बैंकिंग से है, अपना फ़ी पेमेंट करें, ऑनलाइन अपॉइंटमेंट लें। अब कोई ये नहीं कह सकता कि अपॉइंटमेंट नहीं मिल रहा, अपॉइंटमेंट बहुत दिनों के बाद का मिल रहा है, कोई उसको बरगला नहीं सकता कि आपको हम अपॉइंटमेंट जल्दी दिला देंगे। बड़ी ट्रांसपेरेंट व्यवस्था है, अपॉइंटमेंट अवेलेबल है, रिलीज़ होते हैं जैसे जैसे आपको जिस जब कन्वीनियंट है, आपको जब अपॉइंटमेंट चाहिए आप तब के अपॉइंटमेंट के लिए अप्लाई कर दें, आपको अपॉइंटमेंट मिल जाएगा। नहीं मिलता तो उसके बाद जब भी अवेलेबल स्लॉट है तब आपको मिल जाएगा। तत्काल अपॉइंटमेंट के लिए भी व्यवस्था है, आप तत्काल में लेना चाहते हैं तत्काल में आपको तुरंत पास अपॉइंटमेंट मिल जाएगा पासपोर्ट के लिए। सो ये हुआ आवेदक के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब जो पासपोर्ट कार्यालय के लिए है, हमारे लिए भी इससे प्रक्रियाएं बहुत आसान हो गई, क्योंकि हमें जो मैनुअल एप्लीकेशन फॉर्म थे उनकी स्क्रूटनी करना, फिर उसमें बहुत टाइम लगता था, फिर वो मैनुअल पुलिस वेरिफिकेशन भेजते थे हम लोग सभी पुलिस थाने में, पुलिस जो हमारे डिस्ट्रिक्ट पुलिस हेडक्वार्टर्स हैं। अब वो प्रक्रिया भी पूरी तरीके से कंप्यूटराइज है। जब हम एप्लीकेशन ग्रांट करते हैं किसी भी आवेदक की तो ऑटोमेटिकली कंप्यूटराइज सिस्टम से उसका police verification district police headquarter में चला जाता है। तो वो जो जाती थी वहाँ पे पुलिस वेरिफिकेशन फिर होके आती थी, फिर उसकी एंट्री करके फिर पासपोर्ट का निकाल करो, वो सब कार्यक्रम ख़त्म हो गया। तो इससे एक तो प्रक्रिया बहुत आसान हो गई, प्रक्रिया बहुत तेज़ हो गई और बहुत ही पारदर्शी हो गई।
बिल्कुल, मतलब पूरी प्रक्रिया अब पारदर्शी हो गई है और बहुत ही बेहतरीन हुई है। अब इसमें मुझे ये सवाल अभी जानना है कि अभी पासपोर्ट किसी को अगर निकलवाना है, आवेदक है, तो उसको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए? क्या पहले जो डॉक्यूमेंट्स चाहिए थे उससे अब कम हुए हैं या ज़्यादा हुए हैं?
हाँ, डॉक्यूमेंट्स के बारे में इसमें बहुत सरलीकरण किया गया, सिंप्लीफिकेशन किया है मिनिस्ट्री ने। समय समय पर रिव्यू करते रहते हैं, तो जैसी आवश्यकताएं होती हैं उसके हिसाब से। एक तो प्रमुख चीज़ यह है कि पहले आप देखते होंगे कि बहुत सारी चीज़ों के लिए एफिडेविट लिए जाते थे, तो माननीय प्रधानमंत्री जी के निर्देश के अनुसार अब एफिडेविट्स लेना सामान्य मामलों में बंद कर दिया गया है। सभी आवेदकों से केवल सेल्फ डिक्लेरेशन ली जाती है और जो भी दस्तावेज वो देते हैं वो सेल्फ अटेस्ट लिए जाते हैं। अब बात है कि दस्तावेज कौन-कौन से ज़रूरी हैं पासपोर्ट के लिए। पासपोर्ट बनवाने के लिए किसी भी आवेदक को, किसी भी व्यक्ति को एक तो अपना जन्म तिथि का प्रमाण देना होता है, उसका कोई उसको आधार चाहिए, हमें कोई उसका दस्तावेज चाहिए, उसका पहचान का दस्तावेज चाहिए, और इन दो दस्तावेजों के अलावा उसका एक निवास का, यानी कि वो कहाँ रह रहा है, उसका जो वर्तमान पता है, उसका एक हमें प्रमाण चाहिए होता है। बस इतने ही दस्तावेजों की ज़रूरत होती है सामान्य मामलों में। विशेष मामलों की बात करेंगे, जैसे एडॉप्शन है, कोर्ट केस हैं, उनमें कुछ कुछ अलग दस्तावेजों की भी ज़रूरत होती है।
बिल्कुल, तो ऑनलाइन जो वेबसाइट है वो कौन सी वेबसाइट है जिस पे आवेदक ऑनलाइन ही सब दस्तावेज जो हैं वो जोड़ते हैं?
जी बिल्कुल, हमारी जो वेबसाइट है ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। आपके माध्यम से मैं आपके सभी दर्शकों को बताना चाहता हूँ कि जो हमारी असली वेबसाइट है, ऑथेंटिक वेबसाइट है, वो है passport India dot G O V dot in. यही हमारी ऑथेंटिक वेबसाइट है। इसी वेबसाइट पे हमेशा जाना चाहिए अपने पासपोर्ट आवेदन के लिए। इसके अलावा ऐसा भी देखा गया है कि बहुत से लोग इससे मिलते जुलते नाम की बहुत सी फर्जी टाइप की वेबसाइट बनाई गई हैं या जो लोगों को ठगने के लिए वेबसाइट बनाई गई हैं, उन पे चले जाते हैं। इनसे मिलते जुलते नाम होते हैं। यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात यह है कि वैसे भी एक सामान्य जानकारी की बात बता दूँ कि dot G O V dot in ये हमारा जो भारत सरकार का डोमेन है, यू आर एल में ये डोमेन होता है। इसी तरीके से dot N I C dot in ये सरकारी हैं। जब आप इसको देखेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि ये सरकारी वेबसाइट है। इसके अलावा जैसे पासपोर्ट सेवा डॉट इन बना लिया किसी ने, किसी ने अप्लाई पासपोर्ट डॉट कॉम बना लिया, ये सब वेबसाइट्स हमारी आधिकारिक वेबसाइट्स नहीं होती हैं।
तो आपको जो मैंने वेबसाइट बताई www.passportindia.gov.in, उस पर आप जाएंगे तो वहाँ पे आपको मेनू मिलेगा जिसमें यूज़र रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। यूज़र रजिस्ट्रेशन में आपको कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन देनी है, उसके बाद आप अपना पासपोर्ट आवेदन आराम से कर सकते हैं और उस पर फीस पेमेंट से लेके अपॉइंटमेंट बुकिंग सब चीज़ आपको उपलब्ध है।
अच्छा सर, अब ये बताएं कि अगर किसी आवेदक ने एप्लीकेशन कर दी है ऑनलाइन, उसके बाद में कितने दिनों तक वो पासपोर्ट बन के रेडी हो जाता है, वो कितने दिन तक ये प्रक्रिया चलती है?
पासपोर्ट आवेदन करने के बाद में जैसे मैंने बताया कि आप फ़ी पेमेंट करके अपॉइंटमेंट ऑनलाइन ले लेंगे किसी भी पासपोर्ट सेवा केंद्र का या पोस्ट ऑफिस पासपोर्ट सेवा केंद्र का। वहाँ जा कर के अपने जो दस्तावेज़ हैं वो लेकर के जाने हैं। वहाँ आपका फ़ोटोग्राफ लिया जाएगा, दस्तावेज़ चेक किए जाएंगे, आपका बायोमेट्रिक इम्प्रेशन कैप्चर किया जाएगा और उसके बाद सामान्य केस में आपको उसी दिन पासपोर्ट ग्रांट हो जाता है। उसी दिन पासपोर्ट ग्रांट होने के बाद में अगर पुलिस वेरिफिकेशन का केस है तो ऑनलाइन सिस्टम से पुलिस वेरिफिकेशन हो जाता है, वो चला जाता है पुलिस वेरिफिकेशन में और जैसे ही पुलिस वेरिफिकेशन से वापस आता है, अगर क्लियर पुलिस वेरिफिकेशन है तो पासपोर्ट तुरंत प्रिंटिंग में जाता है और कुल मिलाकर पासपोर्ट जारी होने की प्रक्रिया में अधिक से अधिक आठ से दस दिन का समय लगता है।
बिल्कुल, कभी-कभी ऐसा सुनने में आया है कि खास किस केस में तीन दिन में भी पासपोर्ट बन जाते हैं, तो क्या ये पॉसिबल है?
हाँ, ये पॉसिबल है। एक तो उसके लिए तत्काल योजना है, जो लोग तत्काल में आवेदन करते हैं उसके लिए तीन दिन का टाइम निर्धारित है।
हम्म।
तत्काल में जो दस्तावेज होते हैं उसमें से जो आपका आइडेंटिटी प्रूफ है, डेट ऑफ बर्थ प्रूफ है, रेजिडेंस प्रूफ है, उसमें तीन डॉक्यूमेंट्स की आपको ज़रूरत पड़ती है।
हम्म।
वो तीन डॉक्यूमेंट्स आपके ऐसे होने चाहिए कि जिनमें मिसमैच ना हो, उसको देख करके तुरंत ही निर्धारित किया जा सके कि ये मामला सही है। उस केस में पुलिस वेरिफिकेशन पहले नहीं होता है, बाद में पुलिस वेरिफिकेशन कराया जाता है, लेकिन पासपोर्ट तुरंत जारी कर दिया जाता है। तो ऐसे मामलों में सामान्यतया पासपोर्ट उसी दिन प्रिंट हो जाता है और उसके अगले दिन या एक दो दिन के बाद वो आवेदक को उसके घर पर मिल जाता है।
बिल्कुल, अब एक बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है मेरा, अगर किसी आवेदक ने ऑनलाइन अप्लाई किया है पासपोर्ट के लिए और उसको अ, क्या ध्यान रखना है, अगर उससे कोई गलती हो गई लिखने में और फिर बाद में उसको पता चला तो उसका क्या?
इसमें दो बातें हैं। एक तो यह है कि पासपोर्ट का आवेदन करते समय आ, सारी जानकारी सूचनाएं बिल्कुल सही स्पष्ट रूप से देनी चाहिए, गलत सूचना देनी नहीं चाहिए और कोई भी सूचना छुपानी नहीं चाहिए, क्योंकि ये पासपोर्ट एक्ट के प्रावधानों के अनुसार दंडनीय अपराध है, इस कॉग्निजेबल ऑफेंस है, पासपोर्ट एक्ट में इसके लिए प्रावधान है। अब एक तो ये स्थिति हो सकती है कि जहां कोई आवेदक ने भरी अपनी डिटेल भरी, लेकिन उसमें कुछ मिस्टेक हो गई, जैसे उसने अपने नाम की या फादर नेम की स्पेलिंग में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। अब एप्लीकेशन तो उसने सबमिट कर दी, अब वो क्या करे, उसके लिए चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। जब वो पासपोर्ट सेवा केंद्र में जाएंगे तो वहाँ पे अपनी इस बात को बताएंगे कि ये मेरे से भरने में इसमें गलती हो गई है, ये स्पेलिंग थोड़ी सी गलत है या मेरा प्लेस ऑफ बर्थ थोड़ा गलत लिख गया है, जैसे गांव का नाम ठीक लिखा लेकिन ज़िला गलत लिख दिया, तो ज़िला अगर गलत लिख दिया है तो वहाँ बताएंगे, या अपने नाम की स्पेलिंग में मिस्टेक है तो बता देंगे कि ये मुझसे गलती हो गई है, तो हम पासपोर्ट सेवा केंद्र में उसे सुधार करने का हमारे पास प्रावधान है, हम उसको सुधार कर देते हैं।
હમ
तो इसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है।
બિલકુલ
लेकिन हाँ, जहाँ उन्होंने इन्फॉर्मेशन ठीक नहीं दी है उसमें वो जब परिवर्तन के लिए आते हैं उसके लिए फिर पूरी अलग प्रक्रिया होती है।
હમ
उसके लिए समुचित दस्तावेज देने पड़ते हैं कि आपने पहले जो इन्फॉर्मेशन दी थी और अभी ये जो चेंज करवाना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको डॉक्यूमेंट्री उसके प्रूफ जितने हैं वो सब देने होते हैं।
બિલકુલ, ये ચર્ચા હમ જારી રખેંગે. દર્શક મિત્રો, એક નાનકડા બ્રેક માટે આપણે રોકાઈ રહ્યા છીએ. બ્રેક બાદ જ્યારે પાછા ફરીશું ત્યારે એ વાત ઉપર આવીશું કે ઘણા લોકો હજુ પણ વિદેશ જવા માટે એજન્ટો પાસેથી પાસપોર્ટ કઢાવવાનો આગ્રહ રાખતા હોય છે અને એમાં થઈ જાય છે એવું કે નકલી પાસપોર્ટ તેમના હાથમાં આવી જાય છે. આ પરિસ્થિતિથી બચવા માટે આપણે શું કરવું જોઈએ, નાનકડા બ્રેક બાદ જાણીશું. Welcome back. તો આપણે વાત કરી રહ્યા છીએ પાસપોર્ટ અને તેને લગતી તમામ બાબતોની. રેન મિશ્રા સાહેબ આપણી સાથે જોડાયેલા છે, રિજનલ પાસપોર્ટ ઓફિસર છે. मिश्रा साहब, ફરી एक एक बहुत ही अहम सवाल मेरा है। अभी क्या है कि जो एजेंट लोग हैं वो कहीं पान कार्ड निकालते हैं, गुमास्ता धारा, आईटी रिटर्न बनाते हैं, तो वो अब पासपोर्ट भी बनाते हो गए हैं। तो ऐसे में लोगों का भरोसा अब एजेंटों के ऊपर भी बढ़ता जा रहा है। तो क्या पासपोर्ट बनवाने के लिए एजेंट के पास जाना जरूरी है?
ये बड़ा महत्वपूर्ण सवाल आपने पूछा है। पहले की जो व्यवस्था थी, जब मैंने बताया आपको जो हमारी मैनुअल सिस्टम था, उसमें एजेंट लोग पासपोर्ट ऑफिस की तरफ से कुछ ऑथराइज्ड एजेंट भी थे ताकि लोगों को वो पासपोर्ट एप्लीकेशन फॉर्म भरने में मदद कर सकें, और वही लोग उनके पासपोर्ट एप्लीकेशन फॉर्म भरवा के जमा करते थे, वो बाकायदा ऑथराइज थे।
हम्म हाँ। हम्म हम्म
लेकिन उसके बाद 2010-11 के बाद जब पासपोर्ट सेवा प्रोजेक्ट शुरू हुआ, जो मैंने आपको बताया कि पूरी तरीके से व्यवस्था कंप्यूटराइज हुई, डिजिटाइज हो गया, आप देखते हैं कि पासपोर्ट सेवा केंद्र बन गए, उसके बाद से ये एजेंट व्यवस्था पूरी तरह से ख़त्म की जा चुकी है।
हम्म हम्म
अब विदेश मंत्रालय की तरफ से, पासपोर्ट कार्यालय की तरफ से कोई भी एजेंट अधिकृत नहीं है और हम किसी भी एजेंट के साथ कोई संपर्क नहीं रखते हैं। हमारा हमेशा आवेदकों से यही आग्रह रहता है कि आप अपने आवेदन को खुद भरें। बड़ी सरल प्रक्रिया है, मैंने आपको वेबसाइट बताई। वेबसाइट के अलावा एक हमारा एप्लीकेशन भी है जिसको कहते हैं एम पासपोर्ट सेवा ऐप। वो आपको गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड हो जाता है, एंड्रॉयड पर भी चलता है, आईओएस ऑपरेटिंग सिस्टम पर भी चलता है। तो उसके माध्यम से आप आवेदन कर सकते हैं और बहुत ही आसान प्रक्रिया है, बहुत आपको दस्तावेज देने की ज़रूरत नहीं है। दस्तावेज देने की जहां ज़रूरत है वहां भी हमारी वेबसाइट पे देखेंगे तो बड़े स्पष्ट रूप से सारे दस्तावेज लिखे हुए हैं कि आपको कौन-कौन से दस्तावेज देने हैं। अगर उतने पर भी आपको लगता है कि कहीं कोई संदेह है तो हमारा जो क्षेत्रीय पासपोर्ट कार्यालय है, आप वहाँ फ़ोन से, ईमेल से, खुद ऑनलाइन अपॉइंटमेंट का सिस्टम है, आकर के पता कर सकते हैं। जैसे किसी का मान लीजिए अडॉप्शन का केस है, किसी के माइनर का केस है, बच्चे यहाँ पे हैं, पेरेंट्स फॉरेन में हैं, तो आपको ऐसी कुछ जानकारी चाहिए तो हमारा कार्यालय इसी सब सेवा के लिए बना है। आप अपॉइंटमेंट लेकर आइए, आपको पूरी जानकारी बताएंगे कि आपको कौन कौन से दस्तावेज देने हैं। लेकिन एजेंट के पास जाने के लिए हम आपसे यही आग्रह करते हैं कि एजेंट के पास जाने की आपको कोई आवश्यकता नहीं है। पूरी प्रक्रिया बहुत सरल है, बहुत सुविधाजनक है और ऑनलाइन अवेलेबल है।
बिल्कुल सर, पिछले दिनों कई मामले हमने देखे हैं, अखबारों में भी देखे हैं, माध्यमों में भी आ रहे हैं कि एजेंट नकली पासपोर्ट बना करके आवेदकों को विदेश में भी भेज रहे हैं, ऐसे कई मामले आए हैं। तो ऐसे में पासपोर्ट क्षेत्रीय कार्यालय पुलिस के साथ मिलकर ऐसे नकली पासपोर्ट बने ही नहीं, उसके लिए क्या काम कर रहे हैं?
देखिए, इसके लिए हम एक तो जो दस्तावेज होते हैं, हर एक आवेदक को इसीलिए स्वयं जाना है, पासपोर्ट सेवा केंद्र में जाना है और उसको अपने ओरिजिनल दस्तावेज वहाँ दिखाने हैं।
हम्म।
ओरिजिनल दस्तावेज में जैसे उसका पैन कार्ड है, आधार कार्ड है, वोटर आईडी कार्ड है, ये सब चीज़ें वो दिखाते हैं। अब इसमें होता क्या है कि पासपोर्ट के जो एजेंट हैं वो बहुत बार लोगों को मिसगाइड करते हैं या कई बार, बहुत बार तो ऐसा है कि आवेदकों की जानकारी के बिना ही उनका, उनके दस्तावेज लेकर के किसी और का आवेदन करा के कुछ मिलती जुलती शक्ल का आदमी ले लिया कि ये उसी उम्र का देखा कि उसी उम्र के आसपास का व्यक्ति है, कुछ उसका मिलता जुलता चेहरा मोहरा है, उसको खड़ा करके और उन दस्तावेजों के आधार पर किसी दूसरे का पासपोर्ट बनवा देते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम, हमारा जो हमारे अधिकारी होते हैं वो ओरिजिनल दस्तावेज देखते हैं, लेकिन वो एजेंट लोग ओरिजिनल दस्तावेजों में भी हेर फेर कर देते हैं।
हम्म।
फिर दूसरा जो लेयर है चेक करने का वो है पुलिस वेरिफिकेशन। जितने भी नए पासपोर्ट बनते हैं उन सब में हम लोग पुलिस वेरिफिकेशन के लिए भेजते हैं पुलिस के पास।
हम्म। हम्म।
तो पुलिस उन दस्तावेजों के आधार पे और अपनी जो लोकल पूछताछ है उसके आधार पे इसको देखती है कि वो व्यक्ति वही व्यक्ति है जिसने आवेदन किया है कि नहीं किया है, उसकी सिटीजनशिप वेरीफाई करती है। ये सब करके जब पुलिस वेरिफिकेशन की रिपोर्ट हमारे पास क्लियर आती है तभी हम उसको पासपोर्ट जारी करते हैं।
हम्म।
अब इस प्रक्रिया में एजेंट लोग कुछ साठ गांठ करके कहीं से फर्जी दस्तावेज बनवाना, जैसे आधार कार्ड बनवा लेना, फर्जी हेर फेर करके बनवाना, पान कार्ड बनवा लेना, तो ये करते हैं, जिसकी वजह से ये जो डुप्लीकेट पासपोर्ट बन जाना या गलत आदमी के नाम पे पासपोर्ट बनवाना, ये चीज़ें आती हैं सामने।
मतलब नकली पासपोर्ट और असली पासपोर्ट में ऐसा क्या फ़र्क है जो हम देख पाते हैं और हम समझ पाते हैं कि हमारे पास जो पासपोर्ट आया है एक्चुअली वो तो नकली है?
ये देख पाना आम आदमी के लिए संभव नहीं है, क्योंकि एजेंट जो इस तरीके के काम करते हैं वो पासपोर्ट में हेरफेर भी करते हैं।
हम्म।
एक तो मैंने बताया कि ये जो फर्जी दस्तावेज दे के किसी पास किसी दूसरे का पासपोर्ट बनवाना, दूसरा जो वो एक करते हैं वो ये है कि किसी का असली पासपोर्ट है लेकिन उसमें फ़ोटो किसी दूसरे का डाल देना या कुछ डिटेल में थोड़ा सा हेर फेर कर देना, डेट ऑफ बर्थ में हेर फेर कर देना।
हम्म, हम्म।
आम आदमी के लिए सामान्य तौर पे ये देख पाना बहुत मुश्किल है। इसके लिए जो क्षेत्रीय पासपोर्ट कार्यालय है वही उस पासपोर्ट की जांच करके बता सकता है।
या फिर जो इमिग्रेशन अथॉरिटी है उनके पास वो मशीन से चेक करना पड़ता है उस पासपोर्ट को।
हम्म।
या जो लोग अक्सर पासपोर्ट की, जैसे इमिग्रेशन के लोग हैं वो अक्सर पासपोर्ट्स को डील करते रहते हैं, तो वो देख करके बता सकते हैं कि इसमें थोड़ा सा हेर फेर लग रहा है, लेकिन फिर भी मशीन से चेक करना पड़ता है उसको, तब पता चलता है कि कहीं डिटेल्स में और एक्चुअल आदमी में मिसमैच है या नहीं है।
हम्म। अच्छा सर, कोरोना काल से पहले जो पासपोर्ट की जो फाइलें थी वो कितनी संख्या में आपको मिलती थी, एप्लीकेशन कितनी मिलती थी, और अब उसमें क्या बढ़ोतरी आप देख रहे हैं या कटौती हुई है?
हाँ, उसमें कमी तो अवश्य आई है। 2019 में हमने करीब साढ़े छः लाख के आसपास पासपोर्ट एप्लीकेशंस का निस्तारण किया था और अभी पिछले वर्ष 2021 में हमने हमारे पास चार लाख बत्तीस हज़ार तैंतीस हज़ार चार लाख बत्तीस हज़ार नौ सौ सत्तावन पासपोर्ट की एप्लीकेशंस आई थी, जिसमें से हमने चार लाख तेईस हज़ार एक सौ सत्तावन निस्तारित कर दी थी।
हम्म।
तो इस तरीके से देखा जाए तो कमी तो आई है, क्योंकि पासपोर्ट तो फॉरेन ट्रैवल से संबंधित मामला है, तो जब तक फॉरेन ट्रैवल पूरी तरीके से खुलता नहीं है तब तक इसमें थोड़ा कमी रहने की ही संभावना रहती है। लेकिन अब धीरे धीरे ये बढ़ रहा है, जिस तरीके से फॉरेन ट्रैवल बढ़ा है, एडमिशन्स फॉरेन में होने लगे हैं, यूनिवर्सिटीज़ खुलने लगी हैं दोबारा से। टूरिज़्म का तो अभी बिल्कुल नहीं हो रहा है, लेकिन हाँ बाकी अपने कुछ बिजनेस के काम से जो लोगों को जाना है उनको पासपोर्ट की ज़रूरत है, तो वो लोग ले रहे हैं और धीरे धीरे अब ये बढ़ रहा है।
हम्म। बिल्कुल। और दूसरी बात मुझे ये जाननी है कि अगर कुछ सुधार हमें करवाना है, अगर पासपोर्ट बन चुका है, अगर उसमें कुछ सुधार करवाना है, जैसे कोई शादी जिसकी हुई पहले नहीं थी लेकिन अब शादी हो गई है, या किसी को बच्चा है और उसका भी पासपोर्ट बनवाना है, तो उसके लिए क्या प्रावधान है?
हाँ बिल्कुल, पासपोर्ट में जो चीज़ें सुधार करवाने वाले हैं उसमें जो सामान्य तौर पे हम देखते हैं वो एक तो होता है कि जिन लोगों की शादी हो गई है उनको अपने स्पाउस का नाम ऐड करवाना होता है, ये बहुत कॉमन है।
हम्म। हम्म।
तो उसके लिए आपको पासपोर्ट का वही आवेदन कर दीजिए, ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया है, वो आप आवेदन कर देंगे। बेसिकली सुधार के लिए आपको उसी पासपोर्ट में सुधार नहीं होता है। पासपोर्ट में एक बार आपको पासपोर्ट जारी हो गया, उसके बाद आपको कुछ सुधार करवाना है या कुछ भी करना है तो उसको बोलते हैं हम लोग री इश्यू, यानी कि वो पासपोर्ट आपको दोबारा जारी होगा, आपको नई बुकलेट दोबारा से मिलती है, नया पासपोर्ट नंबर मिलता है और सारी प्रक्रिया आपकी वही होती है जो आपको नए पासपोर्ट के लिए करनी है। तो उसमें आपको अपना, अगर आपको नाम चेंज करवाना है, जैसे उस नाम चेंज अगर आपको खुद का करवाना है तो आपको अपने नाम के दो नए आइडेंटिटी प्रूफ देने होंगे, दो न्यूज़पेपर्स में, एक आपका इंग्लिश में होगा, एक आपका क्षेत्रीय भाषा में होगा, उसमें आपको पब्लिकेशन करवा देना है कि मैंने अपना नाम बदलकर अमुक नाम से अमुक नाम रख लिया है, और आपको एक पुराना आईडी प्रूफ देना होगा। इसी तरीके से पेरेंट्स के नाम में परिवर्तन करना चाहते हैं बहुत से लोग, वो भी वही होता है। यहाँ पर ये खास बात मैं आपको बता दूं कि पेरेंट्स के नाम में परिवर्तन सामान्य तौर पे बहुत एक्सेप्शनल माना जाता है, जो उनकी मृत्यु के बाद नहीं किया जा सकता है सामान्यतया।
जी। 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 जी, बहुत बहुत जी रेन मिश्रा जी, आपको मैं यहाँ रोकना चाहूँगा, समय नहीं है इसके लिए।
स्पाउस।
बहुत बहुत शुक्रिया रेन मिश्रा जी, आप हमारे स्टूडियो में आए और पासपोर्ट के बारे में बहुत ही उम्दा जानकारी हमारे दर्शकों को दी। बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
તો મિત્રો, ખાસ રજૂઆતમાં અત્યારે આટલું જ. રજા આપશો, નમસ્કાર.